जो चड़री है उसमें कुछ मैंने जनर्नेल एंट्री बताई थी और लास्ट में मैंने एक आपको एक कम्माइन एंट्री बताई थी कि जिसमें व्यापार प्रारम किया व्यापार रोकर से माल से मसीन से या फटनीचर से हम व्यापार प्रारम करते हैं तो वो सब क्या है कैप पैसा लगाने वाला व्यापारी का नाम ने लिख करके वहां पर हम कैपिटल सत्का इस्तेमाल करते हैं तो एक तो कमेंड एंट्री में ने बताएंगी एक कमेंड एंट्री आप उन बताओं जैसे उसमें देर्खा है एक आपके जैसे जैसे एक जुनाई को हमने मोहन से तीस अजार उपेका और रवी से तीस अजार उपेका माल खरीड़ा तो एक जुलाई को हमने दोनों से माल खरीड़ा अलग अलग मोहन से खरीड़ा तीस अजार उपेका और तीस अजार उपेका रवी से किया है तो एक तो होती है कि हम इसकी अलग-अलग एंट्री करें क्योंकि हमने मोहन से खरीड़ा है तो पेमेंट हमारे को मोहन को करना है रवी से माल खरीड़ा तो रवी को पेमेंट करना है या तो इनक़नं की अलग-अलग अंट्री करें लेकिट एक ही डिलेगी हैं भी हम दोनों की एक कमाइंड अंट्री भी करके दोनों से हमने Elijah की दिन माल खरीदा है तो दोनों कीząd round entry य葉न हमने की अमिस्धित प्रवुष्टी इसको बोलते हैं वो कैसे करेंगे देखो इसमें सबसे पहले तो माल किसमें खरीदा है हमने माल खरीदा है दूसरे इसमें क्या है माल खरीदा है हमने नकट खरीदा या उधार करेदा है विसकी पैचान मेंने बताइ थी कि जिसमें किसी वेक्ति का नाम या संस्ता का नाम आता है वो लें डως उधार होता है तो इसमें नेखो मोहन और रवी यह दोनों नाम दे रखे हैं इसका मतलब हमने उधार माल खाते है और खरीदने पर हमारे पास जो माल आ रहा है माल किसमे आता है आपके वस्तुगत खाते में ये व्यक्ति है ये किसमे आता है व्यक्तिगत खाते में मोहन और रवी दोनों व्यक्तिगत खाते में आते है और माल खरीदा ये किसमे आता है वस्तुगत खाते में तो इसमें व्यक्तिकत खाता और वस्तोगत खाता दो प्रभावित हो रहे हैं तो दोनों के नियम लागूर हो जाएगे तो सबसे पहले जैसे व्यक्तिकत खाते का नियम है पाने वाले को डेविट करो तो माल किसने खरीदा है? हमने खरीदा है तो पानने वाले तो हमें लेकिन मैंने बताया था कि आपमारी अपना खुद का नाम कभी नहीं लिखता है इसलिए हमारा नाम नहीं लिखा जाएगा देने वाले को क्रेडिट करो देने वाले को ने मोहन और रवी दोनों से खरीद है command entry बता रहो तो देने वाले को क्रेडिट करो तो दोनों को हम क्रेडिट कर देंगे तो मोहन अकाउंट और तो रवी अकाउंट ठीक है तीस अजार रुपे का क्रेडिट है तो तीस जार रुपे मोहन के खाते में और तीस जार रुपे रवी के खाते में व्यक्तिकत खाता कम्प्रिट हो गया अब देखो माल जो खरीदा है जा किसी सेट खरीदा वस्तुगत खाते में आता है और वस्तुगत खाते का नियम क्या है जो वस्तुगत खाती है उसे डेबिट करो तो देखो इसमें क्या रहा है मारे पास माल आ रहा है इसमें व्यक्तिक की है उसे डेविट करो किया रहा हमारे पास माल आया और माल क्या कि हम आ खरेदें को क्या बोलते इसलिए हम डेविडा को कि अधी अधीज टोम यूद मन्हें कितना करेद है तो नेरिस्टन वैसे हो जाएगा तो ज्यादा इसमें डिफ्रेंश नहीं है गुर्स पर्चेश्ट फ्रों मोहर्ट एंड रवी यह कमाई ने तो कोई जादा डिफ्रेंस निये इसमें कि दो व्यक्ति है तो दोनों का नाम जाएगा हम चाहें तो इसकी अलग-अलग एंट्री भी कर सकते थे पहले आपने मोहर्ट से माल खरिदा तो हम एंट्री क्या कर देंगे पर्चेज इसे माल के विक्रे की एंट्री कर सकते हैं तो देखो कैसे करेंगे जैसे आपके यह एंट्री थी कि इसमें माल के सेंस की कर देते हैं जैसे मोहन को 30,000 रुपे का और रवी को 30,000 रुपे का माल बेचा अगर इसकी जगह यह होता है तो इसमें कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं आता, उसमें हमने माल खरीदा था, इसमें हमने माल बेचा है, वही कमाईनेटे, इसमें वही मोहन और रवी दोनों व्यक्तिगत खाते में आते हैं, माल चाहे खरीदा हो चाहे बेचा हो वस्तुगत खाते में आता है, यानि कि इस व्यक्तिकत खाते का नियम, पाने वाले को डेविट करो। दोनों को हम डेविट कर देंगे। मोहन अकाउंट डियार रभी अकाउंट डियार यह तो ओगया वेक्टिकट खाते का पाँने वाले को डेविट पूर्ट देने वाले हमने हमारा नाम नहीं ली थेंगे वस्तुगत खाते का नियम जो वस्तुद जाती है उसे क्रेडिट करो सेल्स को क्रेडित है किसको कर देंगे你說's Christmas कितने साथ जार तो सेल्स में तो पोंटल मोंट आजाएगा 60 000 आचा मुवंग को माल पेचा 30,000 का तो 30,000 से डेविट कर देंगे और रवी के खार्ते में भी कितना आ जाएगा पीस का यह एंट्री हो जाएगी और नरेशन इसका सेम वेसा ही गुड्स सोल्ड तू मोहज एंड रवी यह नरेशन हो जाएगा ठीक है यह वह आपके इसकी कमाइट है आपको एक एंट्री और बता रहो एक कमाइट ने अंट्री में आपको बता रहो 8,000 रुपे मजदूरी तका 2000 पे ब्याज चुका है पांच जुलाई देखी दोनों एक साथ दोनों के हम चाहे तो अलग-लग एंट्री भी कर सकते कमाइट एंट्री कैसे करेंगे मजदूरी यानी की वेजेच और ब्याज यानी की एक प्रेश्ट ठीक है तो दिखो इसमें कौन कोर से खाते प्रवाई तो चुकाने पर यह सो निश्यते की रोकड जानव ही और मजदूरी ब्याज चुका किसमे आता है धी धीक होखाते मेंमें और चुकाने पर 8000 पर 2000 कि यो रहा इए इसमें आता आपके वस्तुगत खाते है चैनि इसमें निए एवास्त भी खाता और कल दोनों की नियम रागू करते के समस्थ हानियों एवं खर्चों वं डेविड मजदूरी और भ्यास लुए ऐ तो समस्त्थ हानिम खर्चों को डेविट कर दोनुन काउम डेविट कर देंगे वेज़ अकाउंट डिया और नाज यानि कि इंट्रेस्ट अकाउंट डिया तो वेजेज है वो कितनी है 8000 पिट और प्याज कितना है 2000 पिए यह तो खर्चा होता है या आए होती है वस्तुगत खाते कर नहीं है उसे कई जा रहा है जो वस्तुगत आती है क्योंकि पाससे क्या ही सब्गतलakां क्या जा रहा है नोरे सनसा क्या आए है वेजेज एंड इंट्रेस्ट पैड मजदूरी और व्याद चुटाएं जो आई जाएगी पांट जुडाएं जो भी डेटा वह आजाएगी इसके कमाइन एंट्री पोजाएं ठीक है इक कमाइन एंट्री आपको और बता रहा हूं उसके बाद में मैं आपको कुछ देता हूं यह एंट्री है यह एंट्री की जाएं पक्तिकत भी प्रभावीत हो रहे हैं यह कमल का नाम दे रहा है और जो केश है 15,000 पे इसमें आपके किसमें आता है वस्तुगत खाते में और माल जो बेचा है चाहे नकत बेचा हो चाहे उधार बेचा हो ये भी किसमें आता है आपके वस्तुगत खाते में यानि कि इसमें कहते ही प्रभावित हो रहे हैं व्यक्तिकत और वस्तुगत तो दोनों के नियम लागू करते हैं व्यक्तिकत खाती का नियम, पाने वाले को डेविट को, देखो माल किसने बेचा है, हमने बेचा है, माल किसको बेचा है, कमल को, चाया नकद बेचा हो या उधार, नकद और उधार दोनों हमने कमल को ही बेचा है, तो पाने वाले को डेविट करो, हम डेविट किसको कर देंग है कि अब कमल को टोटल माल कितना बेचा है पंद्रेजार नकद और वीजार पे का उधार कितना हो गया 25 लार देनेवाल ये तो हमें तो हमारा नाम नहीं आएगा ये तो गया वेक्टिकत करो अब अस्तून ने जो अती है उसे डेविट करो और जो अस्तू जाती है उसे ग्रेडिट करो देखो इसमें माल हमने जो बेचा है देखो इस एंट्री को एक बार फिर से आप देखो इसमें हमने नकद और उधार माल दोनों बेचा है तो पाने वाला इसमें कमल है तो व्यक्तिकत खाते के नियम के अंसार पाने वाले को डेविट करो तो कमल को तो डेविट करेंगे ठीक जो नकद माल बेचा है उतने से हमारे पास कैश आ रहा है कितने का माल बेचा है 15,000 पे का तो कैश हमारे पास कितना आ रहा है 15,000 पे तो हम कैश को हम क्या कर देंगे इसमें डेविट कर देंगे जितने से कैश आ तो कैश हमारे पास से अब कुछ गारा इनखती का नाम निखा जाता ह Talk लेकिन माल चाहे नखत बेचा जाएगा उधार माल हमारे पास टोटल कितने का जा रहा है 35,000 उपे का तो जो वस्तू जाती है उसे क्रेट करो जो माल किया है उढ़े का, उढ़े कुछ का, पास सेल्स का जाएगी तो जतनी राशी का ग्रिक्रियार माल खरीद आघा तो इसमें आजाएगा फुट शोल्ड को कमल को माल पेचा बसी तरह इंदरेशनी को कि आपके यह थूजाए तो यह मैंने आपको कुछ एंट्री बताई थि अब आपको कुछ एंट्री बताई ता वह आपको सोल्ड कर तो ऑप जोड़े तो अब उसी के आधार पर आपको कु करनी पहला दिसंबर एक राकेश ने 50,000 रुपे का नकद 20,000 रुपे का माल और 10,000 रुपे के फंड नीचा लगा कर व्यापार प्राव प्रवीन से 15,000 रुपे का और प्रमोज से 20,000 रुपे का माल खरी था एक आसी एंट्री में ने बता दी कि नाम चेंज है तीसरा है दिनेस को 15,000 रुपे का उधार और 10,000 रुपे का नकद माल बेचा इसके भी कमाइन एंट्री है फिर चोती एंट्री है कि अमाउंट और नाम बदल करके मैंने एंटीज आपको करने के लिए दीजी सोल कराइए उसी के बेस पर आपको चारों एंटीज सोल करनी है